Hello दोस्तों and welcome to Rattu Tota platform powered by Engineers Academy. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं A K U university, Aryabhatta knowledge university के C G P A और S G P A को कैसे कैलकुलेट करते हैं ये देखेंगे, और साथ ही साथ हम ये भी देखने वाले हैं कि यहां पे C G P A और S G P A आने के बाद परसेंटेज में कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो चलिए दोस्तों अब हम शुरुआत करते हैं A K U Aryabhatta knowledge university में S G P A, semester grade point average और cumulative grade point average calculate करने का तरीका। सबसे पहले S G P A में जैसे कि आप देख सकते हैं सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट एवरेज इसका नाम होता है, मतलब ये एक सेमेस्टर के जी पी ए कैलकुलेट करने का तरीका है, और सी जी पी ए है क्यूमुलेटिव, मतलब कंप्लीट उस सेमेस्टर के complete grade point average calculate करने का तरीका, ठीक है, पूरे आपके डिप्लोमा के। तो अगर हम बात करें यहां पे कैसे कैलकुलेट किया जाता है, तो चलिए आइए दोस्तों अब हम चेक करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे एक मार्क्स हम मान लेते हैं, रैंडम एक मार्क्स हमने इमेजिन कर लिया। अब यहां पे हम मार्क्स जो इमेजिन कर रहे हैं वो ये है, सब्जेक्ट कोड होते हैं आपके पास, सब्जेक्ट कोड के बाद अलग अलग सब्जेक्ट्स के नाम लिखे रहते हैं। अब आपकी जो ब्रांच होती है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे A B C D E पे आपकी ब्रांच के अलग अलग सेमेस्टर के सब्जेक्ट्स होंगे, और साथ में होता है E S C. E S C मतलब एंड सेम एग्जामिनेशन, ठीक है। एंड सेम एग्जामिनेशन में आपका सत्तर में से ये मार्क्स आए हुए होते हैं। उसके बाद अपने पास होते हैं I A, internal assessment. Internal assessment आपको थर्टी में से मिलता है, ये मैं यहां पे लिख देता हूं साफ साफ। ये चीज आपको आउट ऑफ सेवेंटी आई हुई होती है, और internal assessment out of thirty आपके मार्क्स होते हैं जो अलग अलग फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं। तो टोटल हमारा सेवेंटी और थर्टी, हंड्रेड में से ये मार्क्स आए हुए होते हैं। हर सब्जेक्ट के हमारे हंड्रेड में से कितने मार्क्स आए ये यहां पे लिखे हुए हुए, ठीक है। अब जो हमारे टोटल मार्क्स होते हैं उसी के हिसाब से हमें ग्रेड दी जाती है, ठीक है। पचहत्तर पे बी ग्रेड, सड़सठ पे सी ग्रेड, सत्तासी पे ए ग्रेड, इक्यानवे पे ए प्लस और अड़सठ पे सी, ठीक है। इसका एक चार्ट भी हम देख लेंगे कि कितने मार्क्स पे कितनी ग्रेड दी जाती है। उसके अलावा हर एक सब्जेक्ट के कुछ क्रेडिट्स होते हैं, ठीक है। अभी देखिए हर एक सब्जेक्ट के क्रेडिट्स किस सब्जेक्ट के कितने हैं ये डिपेंड करता है कि आपके कॉलेज में कितना ही क्रेडिट देते हैं किस सब्जेक्ट के। क्रेडिट सिस्टम क्या होता है कि कितना वेटेज है किस सब्जेक्ट का, ठीक है। जो हमारे कोर सब्जेक्ट होते हैं, जो हमारे कोर अपनी ब्रांच के जो सब्जेक्ट हैं उनका क्रेडिट हाई होता है, ज्यादा होता है। और जो हमारी ब्रांच के सब्जेक्ट नहीं है, जो ऐसे मैनेजमेंट जैसे सब्जेक्ट है या फिर मैकेनिकल वालों को वो जो कंप्यूटर वाले कोई सब्जेक्ट या प्रोग्रामिंग की कोई चीज सिखाते हैं, वहां पे क्रेडिट थोड़ा कम होता है। समझ में आया? तो अगर आप अपनी ब्रांच के सब्जेक्ट्स में ही बहुत अच्छे मार्क्स लेके आओगे तो भी आपका S G P A और C G P A बहुत शानदार हो जाएगा।
समझ में आ गया दोस्तों? तो चलिए अब हम कैलकुलेट करते हैं। देखिए क्रेडिट आपको कैलकुलेट नहीं करना, क्रेडिट आपका कॉलेज पहले से बता के रखता है। जब आपको ऑफिशियल सिलेबस आता है तो हर एक सब्जेक्ट के नाम के साइड में लिखा रहता है यहाँ पे three credits, two credit, four credit ऐसा। तो जो आपके कोर सब्जेक्ट है उनके ज्यादा क्रेडिट्स होते हैं, जो कोर सब्जेक्ट नहीं है, मैनेजमेंट या इंग्लिश या लैंग्वेज या ऐसे कोई सब्जेक्ट है, वहां पे क्रेडिट कम होते हैं। तो जैसे ही आपका सिलेबस आता है पहले, तो सिलेबस के साइड में आपको दिखाई देगा कि इस सब्जेक्ट के क्रेडिट कितने हैं। समझ में आ गया? ठीक है। तो दोस्तों देखिए आपके पास आपका सब्जेक्ट का नाम, उसके टोटल मार्क्स और उसके अकॉर्डिंग ग्रेड आपने लेके आ गए और उस सब्जेक्ट के क्रेडिट इंपॉर्टेंट है। ठीक है। अब आप ग्रेड पॉइंट एवरेज कैलकुलेट करना चाहते हो तो आपको क्या क्या चीजों की जरूरत है। सबसे पहले आपको ग्रेड्स की जरूरत पड़ने वाली है। ये जो ग्रेड्स हैं ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा, क्रेडिट्स की जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि क्रेडिट्स ज्यादा मतलब उस सब्जेक्ट का वेटेज ज्यादा है आपके परसेंटेज में। किसी का क्रेडिट कम होना मतलब उस सब्जेक्ट का वेटेज कम है, उसकी अहमियत कम है। तो जो सब्जेक्ट का क्रेडिट ज्यादा हो हमें उस सब्जेक्ट में बहुत अच्छे से ध्यान लगा के पढ़ना और बहुत ज्यादा मार्क्स लेके आने हैं। और जिस सब्जेक्ट का क्रेडिट कम हो वहां अगर कम मार्क्स भी आए तो भी चल जाएगा काम। समझ में आया? अब यही चीज हम चेक करेंगे। देखिए ग्रेड और क्रेडिट आपको अभी ध्यान रखनी है। ठीक है। ग्रेड कितनी आई है आपकी? फाइव थ्री बी सी, इसका मैं एक फोटो ले लेता हूं। ठीक है। अब देखिए हम चलते हैं हमारे अगले पेज पे। अब कितने ग्रेड के कितने ग्रेड पॉइंट्स होते हैं ये एक तो मैंने लिख दिया। दूसरा कितने मार्क्स में कितने ग्रेड ये भी इस टेबल में मिल जाएगा। अगर आपके नाइंटी टू हंड्रेड के बीच में मार्क्स आते हैं तो आपकी ए प्लस ग्रेड आती है। ठीक है। अगर आपके अस्सी टू नवासी मार्क्स आते हैं तो आपके ए ग्रेड आएगी। आपके अगर सेवेंटी टू सेवेंटी नाइन मार्क्स है तो B grade, sixty to sixty nine को C grade, fifty to fifty nine को डी ग्रेड, और अगर फिफ्टी से कम है तो पी, पी ग्रेड का मतलब प्रमोटेड। ठीक है। इसका एक फायदा यह भी हुआ, अब आपके चाहे इक्यानवे मार्क्स आए या निन्यानवे, सभी को ए प्लस ग्रेड, मतलब एक ही तरीके के मार्क्स आ रहे हैं। फिर आपके चाहे इकहत्तर हो या उन्यासी, आपके बी ग्रेड ही आ रही है। आपके इकसठ हो या आपके दोस्त के उनसठ, दोनों के सी ग्रेड ही आ रही है। समझ में आया? तो ग्रेडिंग सिस्टम एक रेंज के लिए डिसाइडेड होता है कि एक गिवन मार्क्स के लिए गिवन ग्रेड, और एक गिवन ग्रेड के लिए हमें फिर साथ साथ देखिए गिवन ग्रेड के लिए हमारे पास यहां पे गिवन ग्रेड पॉइंट्स भी हैं।
ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया? ठीक है, अब देखिए गिवन ग्रेड के लिए हमारे पास गिवन ग्रेड पॉइंट्स है। अब याद कीजिए हमने पिछले उसमें मार्क्स मार्कशीट जो हमारी थी उसमें क्या क्या था, एक था हमारे पास ग्रेड और दूसरा था हमारे पास क्रेडिट। अब ये ग्रेड और क्रेडिट क्यों जरूरी है, आइए चलिए देख लेते हैं हम। ये इसीलिए जरूरी क्योंकि अगर आप S G P A calculate करना चाहते हैं, अपने सेमेस्टर का G P A, semester grade point average calculate करना चाहते हैं, तो उस सेमेस्टर में हर एक सब्जेक्ट के ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट का समेशन कर लो, डिवाइड बाय टोटल कितने क्रेडिट्स हैं उस उस सेमेस्टर के, ये देख लो। ठीक है, अब देखिए हम एक एक करके कैलकुलेट कर लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास टोटल क्रेडिट कितने हैं, हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। चार तीन सात सात आठ नौ दस चौदह, टोटल क्रेडिट हो गया हमारे पास चौदह। ठीक है, तो देखिए अगर हम यहां की बात करें, टोटल क्रेडिट तो हो गए हमारे पास चौदह। अब हम बात करें ग्रेड पॉइंट इंटू क्रेडिट हमको चाहिए हर एक सब्जेक्ट के लिए, ग्रेड पॉइंट इंटू क्रेडिट। अब इसके लिए आइए, ग्रेड पॉइंट हमारे पास यहां है, ग्रेड कितनी है, क्रेडिट कितना है, वो हमारे पास पिछली स्लाइड में थी जो मैंने फोटो लिया था आपके सामने। तो देखिए मैं यहां पे एक एक करके बता देता हूं। अगर मैं ग्रेड पॉइंट की बात करूं तो हमारे पास ग्रेड पॉइंट क्या क्या है, ग्रेड्स हैं B, C, A, A plus और C। B, C, A, A plus, C, पांच सब्जेक्ट थे, तो पांच सब्जेक्ट के ये ग्रेड्स थी और हर ग्रेड का ग्रेड पॉइंट कितना लिखा हुआ है, चार, सी की आई थी थ्री, ए वाले की थी चार, ए प्लस वाले की थी दो, सी वाले की थी एक। ये तो क्या है हमारे पास क्रेडिट्स। ठीक है, इसको मैं लिख लेता हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ये हो गए हमारे पास क्रेडिट और ये क्या हो गई ग्रेड्स। अब हम क्या करेंगे, ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट का मल्टीप्लीकेशन चाहिए, तो ग्रेड पॉइंट अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं। देखिए ग्रेड पॉइंट कितनी है, अगर बी होती है ग्रेड तो ग्रेड पॉइंट होता है आठ, बी ग्रेड पे आठ, तो हम क्या बोलेंगे, इसमें हम आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे। दूसरा सी ग्रेड होती है तो होता है सात, इसमें हम सात से मल्टीप्लाई कर देंगे। ए ग्रेड होती है तो होता है नौ, तो यहां पे हम नौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। ए प्लस ग्रेड होती है अगर, तो ए प्लस का होता है दस, तो यहां पे हम दस से मल्टीप्लाई कर देंगे। और सी ग्रेड अगर है, सी ग्रेड होती है सात पॉइंट्स, तो यहां पे हम सात से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, अब हमको इसको बस निकालना है कितना हो जाएगा ये, और फिर हम उसको सम कर देंगे। एट फोर जा थर्टी टू, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। देखिए ये क्या आया, ग्रेड पॉइंट, और ये क्या है, क्रेडिट। ठीक है, क्रेडिट है लाल से, ग्रेड पॉइंट है ब्लू से। नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, टेन टू जा ट्वेंटी और सेवन वन जा सेवन। तो अब टोटल कितना आता है दोस्तों, thirty two plus twenty one plus thirty six plus twenty plus seven, ये आया एक सौ सोलह। अब देखिए ये एक सौ सोलह क्या है, ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट, ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट, ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट, ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट, ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट का टोटल सम। मतलब हर सब्जेक्ट में हमने उस सब्जेक्ट का ग्रेड पॉइंट जो हम लेके आएंगे और क्रेडिट जो ऑलरेडी पता था इसको मल्टीप्लाई कर दिया। हर सब्जेक्ट में मल्टीप्लाई करने के बाद उसका टोटल कर दिया एक सौ सोलह। ठीक है, अब आ जाइए वापस अगली स्लाइड पे चलते हैं। अब ये आ गया हमारा एक सौ सोलह और टोटल क्रेडिट कितना था, चौदह। तो दोस्तों हमारे पास कितना आया, एक सौ सोलह बाय चौदह, एट पॉइंट टू एट। ये आ गया मेरा सीजीपीए। ठीक है दोस्तों, ये आ गया मेरा सीजीपीए। समझ में आया? तो सिंपली आपको हर एक सब्जेक्ट का ग्रेड पॉइंट कितना बनता है ये देखना है। ग्रेड पॉइंट को क्रेडिट से मल्टीप्लाई करो, अगले सब्जेक्ट का ग्रेड पॉइंट को क्रेडिट से मल्टीप्लाई करो, अगले सब्जेक्ट का ग्रेड पॉइंट को क्रेडिट से मल्टीप्लाई करो, ऐसे टोटल कर लो। डिवाइड बाय टोटल क्रेडिट कितने हैं उस सेमेस्टर के, तो वो नीचे लिख दो। तो इस सेमेस्टर का, सॉरी एसजीपीए, एसजीपीए, सीजीपीए नहीं एसजीपीए, इस सेमेस्टर का सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट एवरेज, इसको कुछ कॉलेज में टीजीपीए भी कहा जाता है, टर्म ग्रेड पॉइंट एवरेज। तो इस सेमेस्टर का जीपीए मेरा आया एट पॉइंट टू एट। ठीक है, ये आ गया समझ में। सिंपल सी बात थी, आपको हर पॉइंट, हर एक सेमेस्टर के लिए एक एक सब्जेक्ट उठाओ, सब्जेक्ट के क्रेडिट, सब्जेक्ट का क्रेडिट, ग्रेड पॉइंट और क्रेडिट को मल्टीप्लाई करते जाओ, टोटल कर लो, डिवाइड बाय नीचे क्रेडिट से डिवाइड कर दो, ये आ जाएगा आपका उस सेमेस्टर का ग्रेड पॉइंट एवरेज एसजीपीए। ठीक है, नेक्स्ट एसजीपीए निकाल लेंगे आप, तो हम सीजीपीए कैसे निकालेंगे? सिंपल, सीजीपीए तो बहुत ही आसान है। देखिए एसजीपीए एक सेमेस्टर का प्लस एसजीपीए दूसरे सेमेस्टर का प्लस S G P A तीसरे सेमेस्टर का प्लस S G P A चौथे सेमेस्टर का प्लस S G P A पांचवें सेमेस्टर का, पांच डिवाइड बाय पांच, सिंपल एवरेज निकालना ये तो ये तो बहुत ही आसान था। ठीक है, तो हर एक सेमेस्टर के सम करो डिवाइड बाय पांच, क्योंकि पांच सेमेस्टर है इसलिए डिवाइड बाय पांच। अगर छह सेमेस्टर का हम कैलकुलेट कर रहे होते तो डिवाइड बाय छह कर देते। ठीक है, पांच सेमेस्टर का सी जी पी ए मेरा आएगा, पांचों सेमेस्टर के S G P A को प्लस करो डिवाइड बाय फाइव। अगर छह सेमेस्टर का सी जी पी ए निकालना होता तो मैं छह सेमेस्टर का ऐड करता, डिवाइड बाय फाइव कर देता। समझ में आ गया? ये हो गया मेरा सी जी पी ए। अब सी जी पी ए के बाद अब अगर मैं बोलूं कि यार सी जी पी ए तो निकाल लिया, परसेंटेज कैसे निकालूं? अब देखो सी जी पी ए जो भी आ रहा है, सी जी पी ए जो भी आया इंटू टेन कर दो, वो आ गया आपका परसेंटेज। समझ में आया? सिंपल है, बहुत सिंपल। पहले S G P A निकाल लो, हर सेमेस्टर का S G P A को निकाल लोगे, उसके बाद सेमेस्टर के पांच सेमेस्टर के S G P A को ऐड करो, डिवाइड बाय फाइव, पांच सेमेस्टर का सी जी पी ए आ गया। अगर आपको छह के छह सेमेस्टर का सी जी पी ए चाहिए तो छह सेमेस्टर के सारे S G P A, हर सेमेस्टर का जी पी ए ऐड करो, डिवाइड बाय सिक्स कर दो, टोटल छह सेमेस्टर का जी पी ए आ जाएगा। अब जो भी आपका टोटल सी जी पी ए आया आपके डिप्लोमा का, उस सी जी पी ए को इंटू टेन कर दो तो परसेंटेज आ जाएगा। मान लो आपका सी जी पी ए था एट पॉइंट फाइव सिक्स, तो परसेंटेज हो जाएगा वो एटी फाइव पॉइंट सिक्स। समझ में आया? सिंपल। ठीक है, तो दोस्तों ये था हमारे पास टोटल, हमने जो आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी के जो रिजल्ट आते हैं उसमें सेमेस्टर का जी पी ए और क्यूमुलेटिव टोटल जी पी ए कैसे कैलकुलेट किया जाए ये हमने देखा। सेमेस्टर जी पी ए को S G P A या टी जी पी ए कहा जाता है और टोटल जी पी ए को सी जी पी ए कहा जाता है। ठीक है, तो दोस्तों आप हमसे rattu tota प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं आपके बीटेक या डिप्लोमा के किसी भी रिक्वायरमेंट के लिए। आपको सब्जेक्ट समझ नहीं आ रहे, आप हमसे पढ़ सकते हैं। इतना सस्ता course होगा जो आपने पूरे देश में ना सुना हो। आपको अगर बीटेक के अलावा आपको लगता है कि आपके सेमेस्टर एग्जाम में भी कोई दिक्कत आ रही है, हम आपको उसमें भी हेल्प करेंगे। मिड टर्म एग्जाम के सिलेबस में दिक्कत आ रही है, उधर हेल्प करेंगे। पूरे एंड टर्म सेमेस्टर एग्जाम में दिक्कत आ रही है, उधर हम आपको हेल्प करेंगे। अगर आपको लगता है कि नहीं सर मुझे तो डिप्लोमा के बाद एग्जाम्स की तैयारी में मदद चाहिए, हम आपको उधर भी हेल्प करेंगे। आपको कोई गाइडेंस चाहिए हो कि सर आपको एस एस सी की तैयारी करनी हो या आपके पी एस यू जे ई की तैयारी करनी हो या किसी भी और एग्जाम की तैयारी करनी हो, हम आपको उसके लिए भी प्रॉपरली गाइड करेंगे।
ठीक है, तो आपको किसी भी तरीके के गाइडेंस चाहिए हो, आपके सेमेस्टर के एग्जाम्स के लिए चाहिए हो, किसी की बैक लग गई हो उसको क्लियर करना हो, तो उसके लिए भी हम आपको एक एक सब्जेक्ट के लिए मदद करेंगे, सिर्फ और सिर्फ rattu tota प्लेटफॉर्म में। तो आप भी rattu tota प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं हमारा एंड्रॉइड एप्लीकेशन डाउनलोड करके। हमारे इस वीडियो को यहीं पॉज कर दीजिए और इस क्यू आर कोड को स्कैन करिए, आप एंड्रॉइड प्ले स्टोर पे rattu tota एप्लीकेशन पे पहुंच जाएंगे, वहां पे उस पर डाउनलोड पे क्लिक कर लीजिए, उसका इस तरीके का लोगो होगा। ठीक है, इसका एक ही मकसद है कि अब आपको रटने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि rattu tota प्लेटफॉर्म आ चुका है आपकी मदद के लिए। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी और सवाल हो, कोई भी और क्वेश्चन हो, तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके भी आप पूछ सकते हैं। Thank you and have a nice day.
If you really like the video, hit the like button, share the video, comment on our video and subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.